नए साल का अगाज बारिश के साथ कुछ ऐसी भविश्यवाणी मौसम विभाग की और से जारी हुई है जिसमें इस बार नया वर्स एक जौनरी दो हजार इकिस का अगाज बारिश के साथ होगा मौसम विभाग के अनुसार पक्ष्चिमी विशोब के चलते वेस्ट यूपी के अलावा उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में 31 दिसंबर की रात और एक जन्वरी हल्की फूर्गा बांदी और बारिश की संभावना जताई जा रही है मौसम विभाग के डॉक्टर एंसुभास के नुसर इस समय वेस्टर्ण डिश्टर्बेंस काफी तेजी से बन रहा है जिसके कारण तापमान में बढ़ हुत्री हो रही है और वायू मंडल पर हवा का दबाव काफी बढ़ता चला जा रहा है वहीं इस समय हवा में नमी जवर्जस तरीके से बढ़ती जा रही है जिसके कारण बारिस की संभावना और ज़्यादा जताई जा रही है बात मौसम की करें आज तो आज जो है मेरट का तापमान नियुमतम तापमान इस समय आज डिग्री सेंटिग्रेट और अधिकतम तापमान बढ़कर 24 डिग्री सेंटिग्रेट हो चुका है जो सौमार की अप्रेक्षा तीन डिग्री सेंटिग्रेट अधिक बढ़ा हुआ है इसी तरह एक युवाई यानि एयर क्वाल्ट इंडेक्स इस समय सबसे खतरना के स्थर्थ तीन सो के उपर तक पहुंच चुका है मेरट का एक युवाई इस समय तीन सो इक्यावन 351 एक इस तरीके से दो दो तक हवा में और वायू मंडल में धुंद च्छाई हुई है हवा ना चलने के कारण वायू मंडल में प्रदूशन के कान चिपके हुए हैं जिसके कारण वायू प्रदूशन का इस सर काफी बढ़ चुका है वहीं आज हवा की रफ्तार की बात करें तो बिल्कुल ही निम्स्तर यानी एक दिशमलो पाँच किलोमीटर प्रती घंटा की रफ्तार से हवा चल रही है इस हवा का असर ना तो वायू मंडल पर और ना ही मौसम पर पड़ रहा है सूरज इस समय पिल्कुल अपने शबाब पर सूरज ने पूरी छटा भी खेरी हुई है हल्की हल्की गर्मी आज मैरा इस संपत्रिगा के लिए मेरट से केपित पठी कर दो कर दो